नमस्कार दोस्तों, एक और फिर से स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल AR STUDY GYAN पे। तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि आपके कोटा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के आपके जो 2023 के Supplementary Exam है, जो कि कुछ दिनों पहले यहाँ पर कंप्लीट हुए, उसका रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जा सकता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के हमारे पास कमेंट आ रहे हैं, इसलिए आज के ये वीडियो आपके इसी टॉपिक के ऊपर होने वाला है। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए हैं, सबसे पहले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड जितनी भी अपडेट रहती है वो आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करवाई जाती है। तो आइए देखते हैं। जैसा कि स्टूडेंट्स आप सबको ये तो पता ही है कि आपके जो Supplementary Exam है वो लगभग आपके 18 दिसंबर के आसपास तक आपके कंप्लीट हो गए थे। अब बात करें कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जा सकता है, तो अगर हम पिछले सालों की बात करें कि जो Supplementary Result में लगभग कितना समय लगता है, तो लगभग देखा गया है कि आपका Supplementary Result है वो लगभग यहाँ पर 20-25 दिन या लगभग आपके एक महीने तक भी Supplementary Exam के रिजल्ट में लग जाता है। तो इसके अनुसार अगर हम बात करें तो आपका जो रिजल्ट है वो आपको लगभग 15 जनवरी के आसपास तक आपको देखने को मिल सकता है, या तो 15 जनवरी से पहले पहले की पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है, लेकिन 15 जनवरी के बाद यानी 15 से 20 जनवरी के आसपास आपका जो रिजल्ट है वो जारी आपका किया जा सकता है। ये सारी अनुमानित हम कह रहे हैं, लेकिन इसकी काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी बन रही है कि आपके 15 जनवरी के आसपास से जो सप्लीमेंट्री के सभी कोर्सेज जैसे बी ए, बी कॉम और बी एस सी सभी स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो लगभग आपको 15 जनवरी के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। अब काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ये भी पूछे कि सर जो मेन एग्जाम फॉर्म है वो Supplementary Exam के रिजल्ट के बाद शुरू होंगे या पहले शुरू होंगे, तो जहाँ तक हमारा मानना है कि जो सर यहाँ पर मेन एग्जाम फॉर्म है वो आपके यहाँ पर पहले ही शुरू हो सकते हैं Supplementary Exam से पहले। अब काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ये बोलेंगे सर फिर हम कैसे एग्जाम फॉर्म भरेंगे, तो जैसा कि पिछले साल भी हुआ था कि जो Supplementary Result से पहले ही मेन एग्जाम फॉर्म शुरू हो गए थे, लेकिन उसके बाद जैसे सप्लीमेंट्री के रिजल्ट आया था तो उन स्टूडेंट्स के लिए अलग से भी यहाँ पर आपके मेन एग्जाम फॉर्म शुरू किए गए थे। तो वैसा इस साल भी हो सकता है कि अगर आपके Supplementary Result से पहले मेन एग्जाम फॉर्म शुरू हो जाते हैं तो उसके बाद फिर अगर रिजल्ट बाद में जारी किया जाता है तो उनके लिए अलग से यहाँ पर आपके मेन एग्जाम फॉर्म यहाँ पर शुरू किए जाएंगे, जैसा कि पिछले साल भी यहाँ पर हुआ था। तो आपको बिल्कुल यहाँ पर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपके अगर सप्लीमेंट जो मेन एग्जाम फॉर्म पहले शुरू हो जाते हैं तो उसके बाद भी अगर आपके रिजल्ट के बाद भी आपको दोबारा यहाँ पर आपको मौका दिया जाएगा, इसलिए इस बात की आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये भी हो सकता है कि यहाँ पर जो मेन एग्जाम फॉर्म से पहले ही Supplementary Exam का रिजल्ट है वो भी जारी कर दिया जाए। ठीक है, जैसा भी होगा आपको हमारे चैनल द्वारा यहाँ पर सूचित कर दिया जाएगा। अगर तब भी आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और ऐसी इन्फॉर्मेशन ऐसी अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।